तो uttarpradesh की ताजनगरी आगरा में ताजमहल को लेकर उठ रहे विवाद के बाद अब इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ के सामने एक याचिका दाखिल हुई है। याचिकाकर्ता डॉक्टर रजनीश सिंह ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को ताजमहल परिसर के अंदर के 20 से अधिक कमरों के दरवाजे खोलने के निर्देश देने की मांग की है। दावा किया जा रहा है कि डॉक्टर रजनीश सिंह भारतीय जनता पार्टी अयोध्या इकाई के मीडिया प्रभारी हैं। अधिवक्ता रुद्र विक्रम सिंह के माध्यम से दायर याचिका में तर्क दिया गया है कि कई हिंदू समूह दावा कर रहे हैं कि ताजमहल एक पुराना शिव मंदिर है, जिसे तेजो महालय के नाम से जाना जाता था। दायर की गई याचिका में कहा गया है कि इन दावों में ऐसी स्थिति पैदा हो गई है जहां हिंदू और मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं और इसलिए विवाद को खत्म करने की जरूरत है। याचिका में सरकार को एक तथ्य खोज समिति गठित करने और मुगल सम्राट शाहजहां के आदेश पर ताजमहल के अंदर छिपी मूर्तियों और शिलालेखों जैसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक साक्ष्यों की तलाश करने का निर्देश देने की मांग की गई थी।